मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे एक कंट्रासेप्टिव tablet के बारे में। कंट्रासेप्टिव tablet का मतलब गर्भ निरोधक गोली जो प्रेगनेंसी को कंसीव होने या ठहरने से रोकता है। कंट्रासेप्टिव tablet का इस्तेमाल महिलाओं द्वारा असुरक्षित शारीरिक संबंध के बाद गर्भधारण के खतरे से बचने के लिए किया जाता है। आज की वीडियो में सबसे ज़्यादा doctor द्वारा प्रिस्क्राइब की जाने वाली कंट्रासेप्टिव tablet के बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है ovral l. जानेंगे पूरा डिटेल में कि इसका डोज क्या है, ovral l को खाने का तरीका क्या है, इसका और कौन-कौन से ब्रांड मार्केट में उपलब्ध है, इस tablet का उपयोग और कौन-कौन सी बीमारियों में की जाती है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। ovral l एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसमें इथेनाइल एस्ट्राडियोल तथा लीवोनॉर्जेस्टेरॉल मिला रहता है। इथेनाइल एस्ट्राडियोल 0.03 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में तथा लीवोनॉर्जेस्टेरॉल 0.15 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल रहता है। इस tablet को 12 वर्ष की लड़कियों से लेकर 60 वर्ष तक की महिलाओं में doctor प्रिस्क्राइब करते हैं। ovral l tablet के काम करने की तरीका के बारे में बात करें तो यह महिलाओं में ओव्यूलेशन यानी कि एग को बनने से रोकती है तथा स्पर्म के गति को प्रभावित करती है, जिससे महिला प्रेगनेंसी को कंसीव नहीं कर पाती है और अनचाहे गर्भधारण से बच जाती है। ovral l tablet के अलावे और भी इसके पॉपुलर ब्रांड है जैसे अनवांटेड 21, माला डी, ट्राइक्विलर इत्यादि, लेकिन इन सभी में इथिनाइल एस्ट्राडियोल तथा लीवोनॉर्जेस्टेरॉल ही मिला रहता है। ovral l tablet के एक स्ट्रिप में 21 गोली होती है, जिसे फाइजर नाम की फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। दोस्तों, इस tablet को गर्भ निरोधक के अलावे भी कई सारे कंडीशन में doctor प्रिस्क्राइब करते हैं, जैसे अगर किसी महिला को इर्रेगुलर periods मतलब उसका मेंस्ट्रुएशन समय पर नहीं होता है, या तो समय से पहले हो जाता है या बाद में होता है, तो इस tablet को use की जाती है। इसके अलावे किसी महिला के ओवरी में सिस्ट हो या यूटेरस में फाइब्रॉयड यानी गांठें बन गई हो, तब भी इसका use किया जाता है। ब्रेस्ट यानी कि स्तन की गांठ में भी इसका use किया जाता है। साथ ही यह लड़कियों में हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण हो रहे एक्ने यानी कील मुहासों को ठीक करने में भी फ़ायदेमंद रहता है।
इसे इमरजेंसी कंट्रासेप्टिव के रूप में भी यूज़ किया जाता है। यदि किसी महिला ने असुरक्षित शारीरिक संबंध के बाद गर्भधारण के खतरे से बचना चाहती है तो इस tablet को संबंध बनाने के बहत्तर घंटे के अंदर यूज़ की जाती है, जिससे वो प्रेगनेंसी होने से बच जाती है। इस tablet के डोज और इसे खाने के तरीके जानने से पहले जान लेते हैं इसके क्या-क्या Side effect हो सकता है। तो इसके कॉमन Side effect में हेडेक हो सकता है, नोजिया या वोमिटिंग हो सकती है, एडिमा मतलब बॉडी में स्वेलिंग हो सकती है, साथ ही breast tenderness जिसमें स्तन में टाइटनेस और दर्द हो सकता है। अगर कोई महिला इसे लंबे समय तक ले रही है तो जॉन्डिस यानी कि पीलिया और गॉल ब्लैडर में स्टोन तथा हार्ट से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावे भी और कोई समस्या हो सकती है। अगर कोई भी समस्या हो तो अपने doctor से ज़रूर मिले। अब जान लेते हैं ovral L tablet की डोज क्या है, इसे कैसे ली जाती है। तो इस tablet का कई सारी बीमारियों में use की जाती है, लेकिन अलग-अलग बीमारियों में अलग-अलग डोज हो सकता है। आज हम बात करेंगे इसे contraceptive pills यानी कि गर्भ निरोधक गोली के रूप में कैसे use करते हैं। तो इस ovral L के एक स्ट्रिप में इक्कीस गोली होती है। इसकी पहली गोली अपने पीरियड के शुरू होने के पाँचवें दिन से लेनी है। इसको ऐसे समझते हैं, अगर आपका पीरियड एक तारीख को शुरू हुई है तो पहली tablet को पाँचवें दिन अर्थात पाँच तारीख से शुरू करनी है और इसे लगातार इक्कीस दिन तक खानी है। इसे फिक्स टाइम पर ले, यानी अगर आप सुबह ले रही हैं तो सुबह ही ले या शाम में ले रही हैं तो शाम में ही ले। इस tablet को आफ्टर मील यानी भोजन के बाद लेने से बेटर रिजल्ट मिलता है। अब जान लेते हैं किन महिलाओं में इस tablet का use नहीं किया जाता है। तो जिन महिलाओं को लीवर डिजीज़ हो या ब्रेस्ट कैंसर हो, हार्ट डिजीज़ हो, तो उन कंडीशन में इस tablet का use नहीं किया जाता है। अगर आपको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन हो या बॉडी में स्वेलिंग हो तो स्पेशल प्रिकॉशन के साथ doctor इस tablet को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ये थी एक डिटेल्ड वीडियो ovral L के बारे में। तो गाइस I hope इस वीडियो में आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। धन्यवाद।